Good evening and welcome to Money Guru. मैं हूं स्वाति रायना और money Guru में हर मंगलवार की तरह आज हम बात करेंगे loans की। लोन से रिलेटेड कई दर्शकों के सवाल हमारे पास आए हैं, उनके जवाब देंगे और साथ ही खास फोकस हमारा कहां पर रहेगा बताते हैं आपको। बिजनेस लोन कैसे मिलेगा, किसी भी तरीके का बिजनेस करने की सोच रहे हैं या फिर एग्जिस्टिंग बिजनेस को एक्सपैंड करना है तो लोन की प्रक्रिया क्या रहती है, इसके बारे में बात करेंगे। क्रेडिट कार्ड का पेमेंट आपने नहीं किया है, क्या उससे आपका सिबिल स्कोर अफेक्टेड होगा, इस पर बातचीत करेंगे। साथ ही एजुकेशन लोन लेने की प्रक्रिया क्या होती है, ये भी हम आज अपने लोन स्पेशल एपिसोड में जानेंगे। और तमाम दर्शकों के सवालों का जवाब देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में बेहद ही खास मेहमान जुड़े हुए हैं। हमारे साथ US Bhargava, ex CGM PNB। Sir, आपका बहुत स्वागत है money Guru में। हमारे साथ काफी सारे सवाल आ रखे हैं इस वक्त दर्शकों के और पटना से मनोज सिन्हा का सबसे पहले सवाल लेते हैं जो कि बिजनेस लोन के बारे में जानना चाह रहे हैं। इन्होंने अपने बारे में बताया है कि सालाना आय इनकी 6 लाख रुपए है, प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं और बिजनेस लोन लेने का जो पूरा प्रोसीजर है वो क्या होता है जानना चाह रहे हैं। हालांकि इन्होंने ये नहीं बताया कि कैसा बिजनेस ये शुरू करना चाहते हैं, कितना लोन का इन्हें रिक्वायरमेंट है, मे बी शायद पहली बार ये ले रहे हैं इसलिए शायद थोड़ा बहुत कंफ्यूज हैं। तो सर, बिजनेस लोन किन शर्तों पर बैंक देता है, क्या क्राइटेरिया होता है?
सिन्हा जी, मैं ये बताना चाहूँगा आपको कि आपको अपने बिजनेस का एक प्लान बनाना होगा और उसकी कॉपी बैंक को प्रस्तुत करनी होगी अपनी जस्टिफिकेशन के साथ कि आपने जो बिजनेस प्लान बनाया है उसमें किन आधार के ऊपर आपने अपना टर्नओवर जो प्रोजेक्ट कर रहे हैं आप उसको अराइवेट किया है, आपका उसको बिजनेस को करने में आपका पिछला कुछ एक्सपीरियंस है अथवा नहीं है। आपको बैंक में जो डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं उनमें सर्वोपरि होगा कि आपका जो पर्सनल आईडी प्रूफ है वो और रेसिडेंशियल प्रूफ जो है, ये दोनों आपको साथ में लेके जाने होंगे। पिछले 3 साल के दौरान आपने जो इनकम टैक्स रिटर्न भरे उनकी कॉपी ले जानी होगी। साथ में आपको आपके जो असेट्स और लाइबिलिटीज़ हैं उनके डिटेल्स उसको आपको साथ में लेके जानी होगी। असेट्स जो आपने दिखाए हैं उससे रिलेटेड आपको जो डॉक्यूमेंट्स प्रूव करने हैं कि आपने जो असेट्स दिखाए हैं वो सही है कि नहीं है, वो लेके जाने होंगे। और जैसा मैंने बताया, सबसे महत्वपूर्ण बात ये होगी कि आप अगले 3 साल के अंदर जो प्रोजेक्टेड बैलेंस शीट और प्रॉफिट एंड लॉस बनाते हैं उसका क्या आधार आपने बनाया है जिसके आधार पर कि बैंक ये तय करे कि आपको कितना लोन दिया जा सकता है। साथ में आपको ये ध्यान रखना होगा कि जो भी आपकी बिजनेस करने की फंडिंग की रिक्वायरमेंट होगी उसका कम से कम 25 से 30% आपको अपनी तरफ से कंट्रीब्यूट करना होगा।
साथ ही आपको ये भी स्पष्ट करना होगा कि आपको कितना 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 लोन किस किस शेप में चाहिए। जैसे कि यदि आपको मशीनरी खरीदनी है या शोरूम बनाना है तो उसके लिए जो लोन दिया जाएगा वो टर्म लोन के शेप में दिया जाएगा, जिसको रीपे करने की एक मियाद होगी कि आपको 3 साल से 4 साल या 5 साल कितने सब्जी के अंदर उसको रीपे कर देना है। और दूसरा जो होता है मोस्टली बिजनेस रन करने के लिए वो कहलाता है working capital requirement. Working capital requirement जो है वो आपको जो खरीद फरोख्त करके जब माल लेके आना है, कच्चा माल लेके आना है, अगर आपको कुछ मैन्युफैक्चर करना है तो, या अगर कोई कमोडिटी ट्रेडिंग में लानी है और खरीदना खरीदना है और फिर बेचना है तो उसकी क्या रिक्वायरमेंट होगी, ये आपको वर्कआउट करके बैंक को बताना होगा कि आपका टर्म लोन कितना चाहिए, वर्किंग कैपिटल कितनी चाहिए। इसमें आपको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट लगता है वो आपकी रेटिंग के ऊपर डिपेंड करते हुए 12 से 14% तक का लगता है। यानी इसमें सारे में जो आपने महत्वपूर्ण बात जाननी चाहिए कि आपको कितना लोन मिल सकता है, वो इस बात पर निर्भर करेगा कि आपका बिजनेस प्रोजेक्शन क्या है और वो आपने सही एस्टिमेट किस आधार पे किया है। उसके लिए जो आप राइटअप बनाएंगे उसको बैंक को आपको प्रॉपरली एक्सप्लेन करके एक्सेप्ट करवाना होगा।
सर, ये उन लोगों के लिए जो पहली बार बिजनेस शुरू करना चाहते हैं और पहले कभी लोन नहीं लिया इसके लिए।
हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने।
ऑलराइट, चलिए अब बढ़ते हैं दूसरे सवाल की तरफ। गुजरात से रोहन शाह हमें जानना चाह रहे हैं कि इन्होंने क्रेडिट कार्ड का पेमेंट पिछले एक साल से नहीं किया है और क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड हमारे पास कई सवाल money guru में आते रहते हैं। एक साल से अब इन्होंने नहीं किया पेमेंट और अब फुल एंड फाइनल सेटलमेंट ये बैंक के साथ करना चाहते हैं। परेशान इस चीज को लेकर है कि अब क्या सिबिल स्कोर में ये रिफ्लेक्ट करेगा कि नहीं और क्या इंपैक्ट होगा इनके फ्यूचर क्रेडिट पर। सर, पहले क्रेडिट कार्ड लिया, फिर एक साल तक नहीं पे किया, सिबिल स्कोर खराब होता है इससे?
मैं बताना चाहूँगा शाह, मिस्टर शाह, कि जो क्रेडिट कार्ड का लोन होता है वो एक तरह से आपका क्लीन लोन होता है। बैंक के पास उसके लिए किसी प्रकार की सिक्योरिटी नहीं होती है। इसके बावजूद बैंक जब आपको ये लोन देते हैं बिना किसी सिक्योरिटी के, तो आप ये ध्यान रख लें और बाकी दर्शक भी ध्यान रख लें कि यदि डिफ़ॉल्ट होता है तो क्रेडिट कार्ड के डिफ़ॉल्ट पर जितना हैवी इंटरेस्ट है उतना और किसी भी लोन के ऊपर नहीं है। और इस वजह से जो लोग भी क्रेडिट कार्ड को इस्तेमाल करते हैं उनको ये सुनिश्चित कर लेना चाहिए कि वो समय से रीपे कर दें ताकि उनको हैवी इंटरेस्ट बर्डन वहन ना करना पड़े। दूसरा जो सिबिल का सेटअप है वो इस दृष्टि से किया गया है कि पूरी इंडस्ट्री, बैंकिंग इंडस्ट्री से जो लोग लोन अवेल कर रहे हैं वो एक डिसिप्लिन्ड वे में लोन अवेल करें, क्योंकि आज ये आवश्यक बन गया है सारे बैंकों के लिए कि कोई भी लोन एप्लीकेशन यदि आती है तो सबसे पहले सिबिल स्कोर उस व्यक्ति का क्या है जिसने लोन अप्लाई किया है उसको देखा जाता है, जिससे ये मालूम पड़ता है कि क्या पास्ट के अंदर उस व्यक्ति ने जो लोन लिए हैं उनका समय पे भुगतान किया है या नहीं किया है। और ये बड़ी समझने वाली बात है कि यदि आपका पास्ट का रिकॉर्ड एक रीपेमेंट का अच्छा नहीं रहा है तो बैंक को डाउट होगा आपका आगे भी रीपेमेंट का रिकॉर्ड ठीक रहेगा या नहीं रहेगा।
जी।
और इस वजह से आपने यदि आपका डिफ़ॉल्ट हो गया है उसके जेन्युइन कारण है कि आपका जॉब छूट गया है या आपके घर में किसी तरह की बहुत ज़्यादा दिक्कत हो गई है, वो यदि आप एक्सप्लेन करते हुए बैंक के पास जा कर के अपने लोन को रीपे करेंगे आप कोई समझौता करके, तो आपके लिए अच्छा रहेगा। लेकिन इसका इफेक्ट इसके बावजूद भी सिविल स्कोर के ऊपर रहेगा। वहाँ पर रिकॉर्ड तो हो जाएगा कि आपने सेटल कर दिया है, लेकिन आपका स्कोर जो है वो कम होगा। लेकिन ये मैं आपको बता देना चाहता हूँ, सारे दर्शकों को बता देना चाहता हूँ कि कुछ बैंक इसके बावजूद भी कि आपका सिविल स्कोर कम है, अपने यहाँ एक इंटरनल रेटिंग भी करते हैं। उस इंटरनल रेटिंग के अंदर यदि आपकी रेटिंग ठीक ठाक आती है तो बैंक आपको आगे लोन देने के लिए कंसिडर कर सकता है।
ऑलराइट, तो एक तरीका भी हो सकता है सर कि जिससे आप अपना जो सिबिल स्कोर है, क्रेडिट स्कोर है, आगे फ्यूचर के लिए सुधार पाएं।
हाँ, उसमें आप जो है, आप जो नए लोन ले रहे हैं उसके अंदर आपको अपना कंडक्ट जो है वो बेहतर रखना होगा। और उसके अंदर बारीकी बात ये होती है कि आपने जितने लिमिट का क्रेडिट कार्ड लिया, यदि आप पूरा अवेल करके रखते हैं उस क्रेडिट कार्ड को तो ये अच्छी बात नहीं मानी जाती है। यानी आपने अगर 2 लाख की लिमिट बनाई है तो उस 2 लाख की लिमिट के अगेंस्ट आप 50, 60, 70 हज़ार का एवरेज अवेलमेंट करते हैं तो ये दर्शाता है कि आप एक रिस्पॉन्सिबल टाइप के व्यक्ति हैं जो पूरा पैसा अवेल ना करके आवश्यकता के अनुसार ही करते हैं और उससे आपकी रेटिंग इंप्रूव हो जाती है।
जी जी जी, बढ़ते हैं आगे और एक और दर्शक का सवाल लेते हैं। चेन्नई से अन्ना दुराई ने हमें ईमेल पर अपना सवाल भेजा है और ये एजुकेशन लोन के बारे में जानना चाह रहे हैं। अपने बेटे के लिए एजुकेशन लोन लेना चाहते हैं। इनकी जो सैलरी है पर मंथ वो है 50,000 और ये जानना चाह रहे हैं कि प्रोसीजर क्या है और रीपेमेंट ऑफ लोन कैसे किया जा सकता है और साथ ही इंटरेस्ट क्या हो सकता है। तो बैंक एजुकेशन लोन देने से पहले किन क्राइटेरिया को ध्यान में रखता है?
अन्ना दुराई जी, मैं यह बताना चाहूँगा कि सबसे महत्वपूर्ण बात तो यह है कि एजुकेशन लोन के लिए पेरेंट्स की इनकम का कोई आधार नहीं होता है, क्योंकि उसका रिपेमेंट जो है वो एक्सपेक्ट किया जाता है कि जो बच्चा एजुकेशन लोन ले रहा है वो पढ़ाई के बाद जब नौकरी करेगा तो उसकी नौकरी से जो इनकम होगी उससे रिपेमेंट आएगा, तो इसलिए इनकम इसके अंदर कोई महत्व नहीं रखता है। ना दूसरा जो महत्वपूर्ण पॉइंट है वो ये है कि आप एजुकेशन लोन के लिए तब एलिजिबल होंगे जब आपको किसी मान्यता प्राप्त इंस्टीट्यूट के अंदर एडमिशन मिल जाए बच्चे को, और वहाँ जब बच्चे को एडमिशन मिल जाता है तो उस इंस्टीट्यूशन के जो खर्चे हैं उसके लिए बैंक लोन देता है। वो खर्चे कैसे हैं? उसकी ट्यूशन फीस क्या है, उसके जो किताबें और गैजेट्स खरीदने पढ़ाई करने के लिए उनके ऊपर कितना खर्चा आएगा, वहाँ अगर हॉस्टल में उसे रहना है तो हॉस्टल का खर्चा कितना आएगा, और यदि बाहर कहीं एजुकेशन के लिए वो जा रहा है तो बाहर आने जाने का अगर हवाई यात्रा का कोई खर्चा है तो वो भी बैंक फाइनेंस कर सकता है। तो इस प्रकार से जो अमाउंट बनता है उस अमाउंट के बराबर आपको लोन एजुकेशन के लोन के रूप में मिल जाता है। और इसके अंदर एक महत्वपूर्ण बात और ये है कि आपका जो लोन की रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो पढ़ाई के दौरान सिंपल रहती है, यानी इंटरेस्ट के ऊपर इंटरेस्ट नहीं लगता है। और पढ़ाई पूरी करने के बाद 5 से 7 साल तक का समय बैंक देते हैं आपको रीपे करने के लिए। यानी इसका मतलब ये हुआ कि पढ़ाई के दौरान किसी प्रकार के लोन रीपेमेंट की आवश्यकता नहीं है।
जी
पढ़ाई के पश्चात जब आपको नौकरी मिल जाती है तब आपके पास एक रीजनेबल पीरियड 5 से 7 साल का अवेलेबल होता है, जिसके दौरान आप रीपेमेंट उसका कर सकते हैं।
सर, और बैंक जो होता है वो मैक्सिमम लोन अमाउंट कैसे कैलकुलेट करता है एजुकेशन लोन के केस में?
मैंने जैसे बताया कि वहाँ पर जो पढ़ाई के लिए जो भी खर्चे हैं, वो चाहे किताबों का है, चाहे ट्यूशन फीस का है, चाहे हॉस्टल का खर्चा है, चाहे अगर बाहर आप पढ़ाई करने जा रहे हैं तो हवाई यात्रा का खर्चा है, ये सब के सब खर्चे बैंक जो है वो फाइनेंस करता है।
जी
और इसमें 4 लाख रुपए तक का अगर आपका बैंक का लोन बनता है, एजुकेशन लोन, तो उसके अंदर सिर्फ पेरेंट्स की गारंटी पे आपको वो लोन मिल सकता है।
ऑल राइट। कि एक और दर्शक का सवाल हमारे पास आया SMS के थ्रू, इलाहाबाद से अंकिता सिंह हमसे पर्सनल लोन के बारे में जानना चाह रही हैं। ये पहली बार पर्सनल लोन ले रही हैं। इनके बारे में कुछ बताएं। प्रति महीने 50,000 इनकी सैलरी है और क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं, क्या क्राइटेरिया है, कैसे इन्हें आगे बढ़ना है स्टेप बाय स्टेप, ये जानना चाह रही हैं। सर, पर्सनल लोन अगर लेना है पहली बार के लिए, एक फर्स्ट टाइमर के लिए, कैसे बढ़े आगे?
अंकिता जी और बाकी दर्शकों को भी मैं ये बताना चाहूँगा कि आम तौर पर जो पर्सनल लोन होते हैं उन पे ब्याज सिक्योर्ड लोन के मुकाबले में काफ़ी ज़्यादा होता है और इस वजह से वाकई जब बहुत ज़रूरी हो तभी किसी व्यक्ति को पर्सनल लोन लेना चाहिए। ना पर्सनल लोन जो दिया जाता है वो बैंकों के द्वारा दिया जाता है आपकी अभी की आमदनी के आधार पर। बाकी जो लोन होते हैं उनके अंदर तो ये है कि आप जो बिजनेस कर रहे हैं उससे क्या रिटर्न आएगा और उससे आपका रिपेमेंट हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, ये देखता है बैंक। लेकिन जहाँ तक पर्सनल लोन का सवाल है तो पर्सनल लोन के मामले में आपके पास कहीं एडिशनल इनकम आने की संभावना नहीं है, क्योंकि आप उस लोन को कंजम्पशन के लिए ले रहे हैं पर्सनल लोन को, और वो लोन जो है वो चुकाने की आपकी कैपेबिलिटी होनी चाहिए आपकी एग्जिस्टिंग इनकम के आधार पर। तो आपकी जो एग्जिस्टिंग इनकम है उसका नॉर्मली बैंक ये एक्सपेक्ट करता है कि 50% से ज़्यादा EMI नहीं बनना चाहिए। यानी आपकी 50,000 रुपये की अगर इनकम आप बता रही हैं अभी, तो आपकी EMI 25,000 रुपये से ज़्यादा नहीं बननी चाहिए और उसके आधार पर बैंक का लोन की आपकी एलिजिबिलिटी कितनी बनती है ये कैलकुलेट किया जाता है। और नॉर्मली ये लोन जो है बैंक ये एक्सपेक्ट करता है कि 36 महीने के अंदर यानी 3 साल के अंदर आपको रीपे कर देने हो चाहिए। अब आपको अवेल किस प्रकार से करना चाहिए, ये दो तरह की स्थितियों के अंदर आपको बैंक कंसिडर करता है पर्सनल लोन देने की। या तो आपका पर्सनल अकाउंट बैंक के अंदर ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा हो, ताकि आपके अकाउंट के अंदर जो अमाउंट क्रेडिट हो रहा है, अमाउंट जमा हो रहा है, उससे बैंक अंदाज़ा लगा सके कि आपके रिपेमेंट करने में किस तरह की दिक्कत नहीं होगी। या फिर आपका एम्प्लॉयर जो है, अगर आप एम्प्लॉई हैं, कहीं नौकरी कर रहे हैं, तो आपका एम्प्लॉयर यदि बैंक को ये अंडरटेकिंग देते हैं कि आपकी सैलरी में से जो EMI है वो डिडक्ट करके बैंक को एम्प्लॉयर पे कर देगा, तो उस केस के अंदर बैंक कंफर्टेबल होते हैं आपका पर्सनल लोन कंसिडर करने के लिए। यानी फिर कुल मिलाकर के हम ये कह सकते हैं या तो आपका बैंक में अकाउंट हो या आपका एम्प्लॉयर एक अंडरटेकिंग देने को तैयार हो कि आपके EMI को डिडक्ट करके बैंक में पैसा जमा कर देगा।
सर, पर्सनल लोन के लिए हायर जो टेन्योर होता है, कुछ लोग लंबा टेन्योर लेते हैं, कुछ लोग कम टेन्योर लेके ज्यादा EMI पे करते हैं, क्या ज्यादा एडवाइजेबल होता है?
हाँ, क्योंकि मैंने जैसे बताया कि रेट ऑफ इंटरेस्ट इसमें ज़्यादा होता है, इस वजह से यदि आपको लेना ही पड़ रहा है, आपको मजबूरी बन गई है कि आपका उसके बिना काम नहीं चल सकता, तो इंटरेस्ट का इम्पैक्ट कम से कम रखने के लिए आप उसका पीरियड जितना थोड़ा रखेंगे उतना ही कम आपके ऊपर इंटरेस्ट का बर्डन आएगा, क्योंकि इसमें इंटरेस्ट 14 से 16% तक बैंक चार्ज करते हैं, एज अगेंस्ट कि जैसे व्हीकल लोन भी अगर आप लेते हैं तो 10-11% में मिल जाता है, जबकि पर्सनल लोन आपको 14 से 16% की रेट पे मिलता है।
जी जी जी। व्हीकल लोन की आपने बात कही, अगला सवाल भी हमारा एक्चुअली कार लोन से जुड़ा हुआ है। शिमला से रोहन राय हमें कार लोन के बारे में जानना चाह रहे हैं और इनकी सैलरी आपको बताएं 30,000 रुपए प्रति महीना इनकी सैलरी है और कार लोन इन्हें क्या मिल सकता है इस सैलरी पर और क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होंगे इसके लिए?
हाँ मिस्टर राय, आपकी जो सैलरी है उसके बेसिस में मैं कह सकता हूँ कि आपकी एलिजिबिलिटी फोर व्हीलर लोन लेने की है, क्योंकि नॉर्मली बैंक्स 20,000 का कट ऑफ रखते हैं मिनिमम सैलरी होने का एक फोर व्हीलर लोन के लिए। और ये आपको बैंक जो है वो जो लोन अमाउंट तय करना है उसका एक बेंच मार्क सा बना रखा है कि आपकी जो कैरी होम सैलरी है, नेट सैलरी जो आपके डिडक्शंस, स्टेचुरी डिडक्शंस के बाद आपके पास आती है, उसका 25 गुना तक आपको बैंक जो है वो लोन के रूप में दे सकता है। लेकिन उसमें साथ में प्रावधान ये भी है कि आपको अपनी तरफ से भी वो व्हीकल खरीदने के लिए कुछ कंट्रीब्यूट करना होता है, यानी जो ऑन रोड कॉस्ट आएगी उसका करीब 15% आपको अपनी तरफ से उसके अंदर कंट्रीब्यूट करना होगा, बाकी का पैसा बैंक से आपको मिल सकता है। और इसमें जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है, जैसे मैंने अभी अभी जिक्र किया, पर्सनल लोन वगैरह के मुकाबले में काफ़ी कम है, यानी 10 से 11% के करीब रेट ऑफ इंटरेस्ट लगती है, जिसके ऊपर के आप जिस पे कि आपको कार खरीदने के लिए लोन मिल सकता है।
जी।
और इसका रीपेमेंट पीरियड भी काफ़ी कंफर्टेबल है, यानी आप 7 साल तक का समय ले सकते हैं, 84 महीने के अंदर आप अपने कार लोन को रीपे कर सकते हैं।
आज इतने ही सवाल ले पाएंगे हम लोन स्पेशल में। Thank you so much sir हमारे साथ money guru के लोन स्पेशल में जुड़ने के लिए और हमें भी दीजिए इजाजत। लेकिन ब्रेक पर जाने से पहले आपको याद दिलाएं कि लोन से रिलेटेड कोई भी आपका सवाल है आप हमें ईमेल कीजिए। हमारा ईमेल आईडी है moneyguru@zeemedia.slgroup.com। सवाल के साथ अपना मोबाइल नंबर भी लिखिएगा या फिर SMS कर सकते हैं, कोड KARZ लिख के अपना सवाल 57575 पर भेज दीजिए।